कांग्रेस पार्टी विकास के मुद्दे पर न कभी चुनाव लड़ी है, न विकास के मुद्दे पर चर्चा करने की हिम्मत रखती है। अगर कांग्रेस पार्टी में हिम्मत है तो 55 साल का कांग्रेस का कारोबार और 15 साल का शिवराज जी और भाजपा की सरकार का कारोबार, आइए, आपने कितने रोड बनाए, शिवराज जी ने कितने बनाए, आपने कितने स्कूल खोले, शिवराज जी ने कितने खोले, आपने कितनी बिजली दी, शिवराज जी ने कितनी, लगाओ हिसाब। यह हिसाब होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए? चर्चा इसकी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? अरे उनकी तो मुसीबत ये है, उनके एक नेता श्रीमान दिग्गी राजा, दिग्गी राजा ने बयान दिया कि मैं चु-, चुनाव प्रचार करने नहीं जाता हूं क्योंकि मेरे जाने से वोट कट जाते हैं। अरे दिग्गी राजा, आपके जाने से वोट नहीं जा कटते हैं, आपको देखते ही आपके शासन के कुशासन के वो सारी कथा सामने आ जाती है और लोगों का गुस्सा उमड़ पड़ता है। और इसलिए कांग्रेस पार्टी ने अपने उस 55 साल के कुशासन को छुपाने के लिए उस समय के नेताओं को भी पर्दे के पीछे रख दिया है, जिनकी लोगों में जाने की हिम्मत नहीं है। कैसी सरकार चलाई होगी भाइयों, कैसा काम किया होगा। और इसलिए समय की मांग है और देश को आगे बढ़ना है तो विकास के बिना कोई चारा नहीं है। यहां जो बड़ी उम्र के लोग बैठे हैं, 30 की, 15, 35, 50, 60, 70, 80, आप मुझे बताइए, आपका, आपकी जवानी कांग्रेस के शासन में गई, आपका बुढ़ापा कांग्रेस के शासन में आया। क्या आपने जिस मुसीबतों में जिंदगी काटी है, जरा मैं आपसे जवाब चाहूंगा, सारे बड़े लोगों से खास जवाब चाहूंगा, आपने जिन मुसीबतों में जिंदगी काटी है, न गांव में सड़कें हुआ करती थी, न बिजली आ-, आती थी, न बच्चों के लिए एडमिशन के लिए नजदीक में स्कूल होता था, न किसान को कोई पूछने वाला होता था, बाबू लोगों का जुल्म चलता था। जो जिंदगी आपने काटी है, क्या आप अपने बेटे बेटियों को फिर से ऐसी जिंदगी जीने के लिए मजबूर करना चाहते हो क्या?
पूरी ताकत से बताओ, चाहते हो क्या? चाहते हो क्या? हिंदुस्तान में कोई नहीं होगा जो मुसीबतें कांग्रेस के समय झेली हैं, वे मुसीबत अपने बच्चों को भी झेलने पड़े, ऐसी सरकार लाने के लिए कोई तैयार नहीं होगा भैया, कोई तैयार नहीं होगा। ये मध्य प्रदेश भी तैयार नहीं होगा। और नौजवानों से मैं कहना चाहता हूं, क्या आप अपने मां-बाप को जैसी जिंदगी गुजारनी पड़ी, क्या आप अपने बच्चों को ऐसी जिंदगी गुजारने के लिए मजबूर करना चाहते हो? क्या आप बदला हुआ मध्य प्रदेश चाहते हो कि नहीं चाहते हो? आप अपने सपनों का मध्य प्रदेश चाहते हो कि नहीं चाहते हो? आप मध्य प्रदेश का विकास चाहते हो कि नहीं चाहते हो? आप अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहते हो कि नहीं चाहते हो? अच्छी शिक्षा चाहते हो कि नहीं चाहते हो? अच्छे अस्पताल चाहते हो कि नहीं चाहते हो? अगर कांग्रेस लाती तो 55 साल उसको मिल गए तो वो लाते, हमारे 15 साल का इंतजार करना नहीं पड़ता। भाइयों बहनों, जो कुछ नहीं कर पाए वो आगे कुछ कर पाएंगे, ये भरोसा करना ये सबसे बड़ी गलती होगी।